हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल नॉलेज में। IFMS 3.0 पर आप किसी भी एम्प्लॉय की फैमिली डिटेल्स किस प्रकार ऐड करेंगे या डिलीट करेंगे, नॉमिनी अपडेट किस प्रकार करेंगे एंड जो एम्प्लॉय की बैंक डिटेल्स में अगर आप किसी प्रकार का परिवर्तन करना चाहते हैं तो आप किस तरह कर सकते हैं। आइए प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने अभी डीडीओ से लॉगिन किया हुआ है, ध्यान दीजिए इस बात को सुनिए, डीडीओ से किया है, एचओ से नहीं किया है। तो आपको सबसे पहले यहाँ पे एम्प्लॉय मॉडिफिकेशन टैब में आना है एंड फैमिली नॉमिनी डिटेल्स पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने एम्प्लॉय शो होंगे। अब जिस भी एम्प्लॉय की डिटेल्स में आपको मॉडिफिकेशन करना है या फैमिली मेंबर ऐड करना है तो उसे यहाँ से हम सर्च करेंगे, देख लेंगे। उसके बाद हम उसके सामने मॉडिफाई बटन पे क्लिक करेंगे। मॉडिफाई बटन पे क्लिक करने के बाद आप देखेंगे फैमिली मेंबर्स की डिटेल्स यहाँ हमारे सामने ओपन हो गई है। ऊपर फैमिली डिटेल्स में आपके सामने जो भी मेंबर्स ऐड है वो आ जाएंगे। नीचे नॉमिनी डिटेल्स है, किसी स्कीम में हमने उनको नॉमिनी बनाया हुआ है। तो आपको क्या करना है, मान लीजिए आप किसी मेंबर को यहाँ से डिलीट भी करना चाहते हैं तो आप किस तरह करेंगे, आपको एडिट का बटन दिया हुआ है, डिलीट कर दिया हुआ है। मैं यहाँ पे डिलीट कर देता हूँ एक बार। यहाँ पे हम यस बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही हम यस बटन पे क्लिक करेंगे आप देखेंगे कि जो फैमिली मेंबर की डिटेल्स थी वो यहाँ सक्सेसफुली डिलीट हो गई है, मतलब वो मेंबर यहाँ से हट गया है। लेकिन वो तभी हटेगा जब हम जाके यहाँ पे नीचे भी update family and nomination details पे क्लिक करेंगे। मैं अभी नहीं कर रहा हूँ, बट मुझे यहाँ पे एक मेंबर को और ऐड करना है, तो मैं आपको मेंबर भी ऐड करना बता रहा हूँ कि ऐड मेंबर कैसे करेंगे। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे Jan Aadhaar ID and member ID मांगेगा, बट अभी मैंडेटरी नहीं दिया हुआ है तो उसकी ज़रूरत नहीं है। आप यहाँ पे सिंपल जो फैमिली मेंबर जिसको भी आप ऐड करना चाहते हैं उसका नाम यहाँ लिख सकते हैं। उसके बाद डालनी है आपको date of birth. Date of birth में आपको सबसे पहले सेलेक्ट करना है ईयर, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। ईयर सेलेक्ट करने के लिए इस वाले एरो पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ से जो बर्थ ऑफ ईयर है वो सेलेक्ट करेंगे, मंथ सेलेक्ट करेंगे एंड डेट सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ हमें चेक कर लेना है जो भी हमने इन्फॉर्मेशन फीड की है। उसके बाद हमें यहाँ पे रिलेशनशिप में डालना है जो भी है, हस्बैंड है, सिस्टर है, वाइफ है, सन है, जो भी है वो डाल लीजिए यहाँ पे। उसके बाद मेरी ये जो स्टेटस है कि आप मैरिड हैं या नहीं है वो यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलते हैं, परसेंटेज ऑफ डिसेबिलिटी। किसी फैमिली मेंबर की कोई डिसेबिलिटी तो आप उसको यहाँ पे मार्क कर सकते हैं, अदरवाइज कोई ज़रूरत नहीं है। rajasthan गवर्नमेंट एम्प्लॉय है यस या नो है तो वो आप रहने दीजिए, ये ऑटोमेटिक नो है। तो इसके बाद आपको यहाँ पे सिंपल ऐड बटन पे क्लिक करना है। अब आप ऐड बटन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे जो फैमिली मेंबर्स की डिटेल है थर्ड वाली वो यहाँ पे सक्सेसफुली इंसर्ट हो गई है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आप किसी प्रकार का एडिट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे एडिट बटन पे क्लिक करके वापस से डिलीट के पास ही दिया हुआ है तो आप इस जो इन्फॉर्मेशन है इसको भी यहाँ से इजीली एडिट कर सकते हैं। अभी मैं इसको क्रॉस कर देता हूँ। अब मुझे बनाना है किसी स्कीम में फैमिली मेंबर को नॉमिनी, तो आपको यहाँ ऐड नॉमिनी पे क्लिक करना है। ऐड नॉमिनी पे क्लिक करने के बाद स्कीम्स मिलेगी। स्कीम्स में आप देख सकते हैं एरियर्स है, कम्यूटेशन है, जीआई पॉलिस है, पॉलिस है और यहाँ पे जनरल प्रोविडेंट फंड है, ग्रेचुटी है, ग्रुप इंश्योरेंस है। तो अभी मैं जीपीए का दे देता हूँ यहाँ पे।
उसके बाद नेम ऑफ नॉमिनी में जितनी भी फैमिली मेंबर ऐड किए हैं उनकी ही लिस्ट शो होगी यहाँ पे। तो आपको यहाँ पे फैमिली मेंबर सेलेक्ट करना है, कितना परसेंटेज देना चाह रहे हैं आप वो आपको यहाँ पे ऐड करना है। यहाँ हम ऐड कर देंगे। जैसे ही ऐड करेंगे नीचे देखेंगे आप नॉमिनी के यहाँ पे जो भी हमारी स्कीम है वो ऐड हो चुकी है। अब हमें मान लीजिए एक और नॉमिनी को ऐड करना है किसी स्कीम में, तो हम यहाँ पे स्कीम सेलेक्ट करेंगे वापस से। यहाँ पे हम एक बार कंप्यूटेशन ले लेते हैं, ठीक है, या एरियाज ले लेते हैं, जो भी आप लेने चाहे आप बना सकते हैं। यहाँ पे एम्प्लॉय नॉमिनी नेम सेलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद शेयर दे देंगे कितना शेयर देना चाहते हैं आप, उसके बाद सक्सेसफुली इन्हें ऐड कर देंगे। तो इस तरह हमारी यहाँ पे जो तीनों नॉमिनी डिटेल्स है वो सक्सेसफुली यहाँ पे ऐड हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं फैमिली मेंबर ऐड हो गया है, नॉमिनी डिटेल ऐड हो गई है। अब हमें करना है अपडेट फैमिली डिटेल्स। तो यहाँ नीचे वाला जो आइकन है यहाँ पे, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे मैसेज देगा are you sure want to continue, तो आपको यहाँ पे यस बटन पे क्लिक करना है। यस बटन पे क्लिक करने के बाद your request save successfully and request ID आपके पास जनरेट होगी, आपको इसको ओके कर देना है। अब ओके कर दिया, लेकिन आपको क्या करना है, वापस से आपकी जो फैमिली एंड नॉमिनी डिटेल्स है उसमें जाना है। चेक तो करना है वापस से कि ऐड हुई है या नहीं हुई है। ऐड उस स्थिति में नहीं होगी जब आप ऊपर यहाँ पे मेकर सेलेक्ट करेंगे एंड अप्रूवर से कार्य नहीं करेंगे। अगर आपने checker maker approver workflow configuration में बनाया है तो उसके अकॉर्डिंग आप मेकर से कर सकते हैं, अगर नहीं बनाए तो डायरेक्ट डीडीओ से भी आप ये कार्य कर सकते हैं। अब हम उस एम्प्लॉय को सेलेक्ट कर लेते हैं। थोड़ी देर में हमारे पास एम्प्लॉय शो हो जाएंगे। यहाँ हम वापस से उस एम्प्लॉय के सामने मॉडिफाई बटन पे क्लिक करेंगे। मॉडिफाई बटन पे क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पे हमारे जो फैमिली डिटेल्स है उसमें मेंबर का नेम भी ऐड हो गया है एंड जो हमने स्कीम्स बनाई थी वो भी यहाँ पे सक्सेसफुली ऐड हो गई है। तो प्रत्येक कर्मचारी की आप फैमिली एंड नॉमिनी डिटेल्स यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो ये तो प्रोसेस हो गई जीपीए में family details and nominee details update करने की। अब आपको क्या करना है, मान लीजिए आपको किसी एम्प्लॉय की बैंक डिटेल्स में परिवर्तन करना है, तो आपको यहाँ पे बैक टू स्पेस जाना है। पहले लॉगआउट भी हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, वापस से चल जाइए एंड आपको यहाँ से एचओ से जाना है, अब डीडीओ से नहीं जाना है, समझिए इस बात को। उसके बाद आपको एम्प्लॉय मैनेजमेंट पे क्लिक करना है। एम्प्लॉय मैनेजमेंट पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपकी प्रोसेस होनी चाहिए वर्क फ्लो कॉन्फ़िगरेशन की। एम्प्लॉय bank डिटेल मॉडिफिकेशन में आपको वर्क फ्लो कॉन्फ़िगरेशन करना जरूरी है। तो आप यहाँ पे वर्क फ्लो कॉन्फ़िगरेशन पे क्लिक करेंगे, प्रोसेस टास्क असाइनमेंट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे प्रोसेस लिस्ट निकालेंगे, इसमें आप बैंक डिटेल डाल दीजिए डायरेक्ट, कोई दिक्कत नहीं है। मॉडिफिकेशन बैंक डिटेल्स, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपको मेकर चेकर अप्रूवर असाइन करना है, लेवल टू में ट्रेजरी करना है। पहले लेवल टू में जब हम एम्प्लॉय रजिस्ट्रेशन करते थे तो यहाँ पे एचओडी आता था हमारे सामने, बट अब क्या करना है आपको, यहाँ लेवल टू में आपका ट्रेजरी आ रहा है, तो जब भी आप इन्हें असाइन करें तो एक बार चेक जरूर करें कि ये आपके ट्रेजरी ऑफिसर हैं या नहीं है। अभी मैं यहाँ पे मेकर असाइन कर देता हूँ, एचओ को ही रोल मैंने असाइन कर दिया है। Bank डिटेल मॉडिफिकेशन के लिए चेकर बना लेंगे, एचओ को ही दे रहा हूँ मैं।
अप्रूवर रोल असाइन करेंगे, ये भी एचओ ही है। अब इसके बाद हमें ध्यान रखना है यहाँ जो हम अप्रूवल रोल असाइन कर रहे हैं लेवल टू ट्रेजरी के लिए कि ये हमारे ट्रेजरी ऑफिसर हैं या नहीं है। तो ये पहले चेक कर लीजिए, इनका स्टेटस आप चेक कर सकते हैं एम्प्लॉय आईडी से भी, एम्प्लॉय स्टेटस टैब में जाके, जिसका वीडियो मैं पहले बना चुका हूं कि वहां से आप कैसे देख सकते हैं किसी भी एम्प्लॉय को कि उसका करंट स्टेटस क्या है। तो आपको यहाँ पे सिंपल उसको असाइन कर देना है, यस बटन पे क्लिक करना है। ये तो हो गई वर्क फ्लो कॉन्फ़िगरेशन है मेकर चेकर अप्रूवर की बात। इसके बाद आपको क्या करना है, एम्प्लॉय मॉडिफिकेशन में जाना है। मॉडिफिकेशन में जाने के बाद आपको बैंक डिटेल्स पे क्लिक करना है। बैंक डिटेल्स पे क्लिक करने के बाद अगर आप रिक्वेस्ट मेकर से जनरेट करना चाहते हैं तो मेकर से करेंगे, उसके बाद चेकर से एंड फिर अप्रूवर से, जो एम्प्लॉय रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस होती है। बट अगर आप चाहते हैं कि डायरेक्ट एचओ अप्रूवर से करना चाहते हैं तो आप अप्रूवर से भी कर सकते हैं, क्योंकि एचओ अप्रूवर के पास पूरी पावर रहती है। तो यहाँ पे आप उस एम्प्लॉय को सेलेक्ट कर लीजिए जिसकी भी मॉडिफाई बैंक डिटेल आपको करनी है। ये जो वेब पेज है, ये वाला बैंक डिटेल वाला, ये बहुत स्लो वर्क करता है, मैं आपको पहले बता दूं। तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना है, रुक के कार्य करना है। आप डायरेक्ट यहाँ पे बैंक डिटेल डालना चाहेंगे तो नहीं आ पाएगी वो। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले आईएफएससी कोड डालना है, जो भी है bank का, मैं डाल देता हूँ। उसके बाद आपको टैब बटन पे क्लिक करना है। टैब बटन पे क्लिक करते ही आप देखेंगे bank का नेम आ जाएगा, ब्रांच का नेम आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अकाउंट नंबर इंसर्ट करना है। अकाउंट नंबर आप डालने जाएंगे तो ये नहीं लेता है, मैं बता दूं आपको। तो आप इस अकाउंट नंबर को कहीं कॉपी पेस्ट करके रख लीजिए और डायरेक्ट यहाँ पे आप उसको पेस्ट कर दीजिए। मैं यहाँ एक माइक्रोसॉफ्ट की मैंने फाइल बनाई हुई है, उसमें से मैं यहाँ पे पहले से अकाउंट नंबर लिखा हुआ है, तो आप भी उसी तरह कीजिए ताकि आपको दिक्कत ना आए। तो यहाँ पे इसको हम सिंपल कॉपी कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पे जाके वापस से अकाउंट नंबर में इसको पेस्ट कर देंगे। एक बार वापस से कॉपी करेंगे इसको, क्योंकि ये पेज बहुत गड़बड़ करता है। आप देखिए इस तरह आपके भी पेज अटकेंगे, इसलिए मैं बता रहा हूँ आपको। अब आपको वापस से क्या करना रहेगा, वापस से इसको यहाँ से रिफ्रेश कीजिए पेज को, अगर आप वापस से ये प्रोसेस करना चाहते हैं तो। तो आपको सबसे पहले इस पेज को रिफ्रेश करना है। ये पेज लॉग आउट भी हो जाता है कभी-कभी, तो थोड़ा सा वेट करेंगे हम इसके लिए। ये देखिए इस तरह का ही मैसेज आता है जब भी आप बैंक डिटेल्स की यहाँ पे मॉडिफिकेशन करते हैं। तो आपको यहाँ पे एग्जिट पेज कर लेना है, या तो जैसे ही आप एग्जिट पेज करेंगे इस पेज को आपको वापस से रिलोड करना है। रिलोड करने के बाद अब आपको वापस से उस एम्प्लॉय की मॉडिफिकेशन में जाना है बैंक डिटेल में। अब थोड़ा सा वापस से वेट करना है। जब इसकी सारे जो फील्ड्स हैं यहाँ पे IFSC, bank name and branch name आपको दिख जाए प्रॉपरली, तो उसके बाद ही आपको प्रोसेस करनी है आगे की। यहाँ पे हम हमारा वापस से यहाँ पे आईएफएससी कोड डालेंगे।
जैसे ही हम डालेंगे यहाँ पे आगे की तरफ bank नेम आ जाएगा एंड ब्रांच नेम आ जाएगी। तो उसके बाद हमें यहाँ पे वापस से इसको जो भी हमने यहाँ पे पहले से ही अकाउंट नंबर डाला हुआ है उसको यहाँ से कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद हम वापस से वहाँ जाएंगे और यहाँ पे इसको पहले सेलेक्ट करें, डिलीट ना करें, सेलेक्ट करें। बैक स्पेस दबाएंगे तो नहीं होगा। तो यहाँ पे आप कंट्रोल we कर दीजिए डायरेक्ट, तो आप देखेंगे वहाँ अकाउंट नंबर इंसर्ट हो गया है। कंफर्म अकाउंट में भी यही डाल दीजिए। उसके बाद आप डॉक्यूमेंट्स टाइप में जाइए, यहाँ पे bank पासबुक सेलेक्ट करें, डिस्क्रिप्शन डालें bank पासबुक। उसके बाद यहाँ पे फाइल अपलोड करें, ब्राउज फाइल, ब्राउज पे क्लिक कीजिए। उसके बाद जो भी फाइल है यहाँ पे आप अपलोड कर दीजिए। वापस से आप डॉक्यूमेंट टाइप सेलेक्ट करें। इसमें दो तरह के डॉक्यूमेंट लगते हैं, एक तो bank पासबुक, एक bank passbook first page and cancel cheque, जो भी आप लग, आपको सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट करना है और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन डाल देना है। उसके बाद अपलोड फाइल पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। वापस से आपको फाइल सेलेक्ट करनी है। तो आपको ये मैसेज दे रहा है please select a file that is less than four M B in size, मतलब चार एम बी से अधिक की साइज़ की फाइल आप यहाँ से इंसर्ट नहीं कर सकते। इसको आपको यहाँ से कैंसिल कर देना है। जैसे आप कैंसिल करेंगे और यहाँ फाइल अपलोड करेंगे दूसरी, तो आपको सिंपल यहाँ पे अपडेट bank डिटेल पे क्लिक करना है। अपडेट bank डिटेल पे क्लिक करते ही आपकी रिक्वेस्ट जनरेट हो जाएगी और वो डायरेक्ट टीओ के पास फॉरवर्ड हो जाएगी। तो ये थी पूरी process family and nominee details and bank details change करने की। तो आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.